अब तक हम लोगों ने जो वीडियो देखी या जिनके बारे में हम लोगों ने बात किये उसमें लोगों ने ये देखा कि हम लोग सक्रीन रिकॉरडर के थ्रू किस तरह से अपने स्क्रीन के करें लापटॉप की ये स्क्रhoच' बना सकते हैं बहुर थाल करना हो या मुबाइल की उस तैनीं कट्रीजियों को पारें के two b penn करने के बाद बाता टो आपपने अपना mobile phone ओफन करना है और mobile phone ओफन करने कि उपने के बिले स्ट्रों के अंदर झाना है कि यहोज पर इस वक्त मेंठ की ब्रॉब्लम में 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 पास नाट अविरेबिल नहीं है तो मैं आप लोगो वैसी बदा रहती है हूँ आप लोग्त alive Play Store में जाके और Mobizen type करना है M-O-B-I-Z-E-N M-O-B-I-Z-E-N Mobizen जब आप लोग क्लिक करोगे खोलोगे तो उसमें आप लोग को एक application मिलेगी इस तरह की ठीक आप लोगोंने याली application को अपने पास install कर लेना है जब आप लोग इसको install कर लोगे यह application हम लोग यूज़ करते हैं for recording the mobile screens, mobile screens को record करने के लिए ठीक तो आप लोग ने क्या करना है इसको जब अपने पास install कर लोगे इसको install करने के बाद जब आप लोग इसके पार click करोगे तो इस तरह का site pack आइकन शो जाएगा ठीक इसके उपर आप लोगों क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों को यह तीन options दिखाएगा first option के तो आप लोग अपनी जो screenshot ले सकते हो और यहाँ पर click करके आप लोग अपने mobile की screen को record कर सकते हो ठीक यहां से start now पर click करोगे आप लोगो की recording start हो जाएगी okay mobile की recording start हो गई है for example मैं यहां पर कुछ भी करती हो like मैंने यह open किया अभी यह सब कुछ जो हो record हो रहा है ठीक और जब मुझे इसको stop करना है तो मैं इसे stop करूंगी यहां से stop का option है इसके उपा मैं एक देख कर दूंगी मेरी recording है stop हो चुकी है और record हो चुकी है यहां से add दिखा रहा है इसको मैं close कर देती हो okay now अगर आप लोग को अपनी recording देखनी है तो आप लोग गिर्ली में जाओगे और यहां से यह रही है आपकी recording इसको play करेंगे देख सकते हो तो यह खुद बाखुद प्ले हो रही है तो इस तरह से आप लोग अपने mobile की screen को record कर सकते हो for different purpose कोई भी जाना सकता है आप लोगो किसी भी चीज़ के ज़रुत पर सकती है यह ज़रुत ना भी पढ़े तो हम ल लाइक जरू किजिएगा इसके लावा मैं यह बता दू कि यह application जो है वो इसका एक और एडिटर इसके साथ हमें मिलता है movies and editor के नाम से इसके थुरू हम लोग अपनी वीडियो को edit कर सकते हैं इसको split कर सकते हैं cut कर सकते हैं कहीं से भी उसमें different editing perform कर सकते हैं तो यह थी हमारी आज की वीडियो आप लोग कैसे लगी है मुझे comment करके जरू किजिएगा अगर पसंद आई तो like जरू किजिएगा thank you for watching I love sis